हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Rupesh Patel, hypnotherapist and counsellor. Vadodara में हमारा सेंटर है अल्फा माइंड हीलिंग। हमारे सेंटर से और ऑनलाइन हम मानसिक बीमारियों का इलाज करते हैं, जैसे डिप्रेशन, एंजाइटी, फोबिया और O C D. Friends, इस वीडियो द्वारा मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताने वाला हूं। महत्वपूर्ण बात यह है कि अभी हमारे देश में LOCKDOWN चल रहा है और इस लंबे समय के LOCKDOWN से बहुत सारी नई समस्याएं खड़ी हुई हैं। हर व्यक्ति इस LOCKDOWN से प्रभावित है। फ्रेंड्स, ज़्यादातर व्यक्ति ये सोच रहे हैं कि LOCKDOWN के बाद हमारी करियर का क्या होगा, हमारे बिजनेस का क्या होगा, हमारी JOB का क्या होगा, हमें JOB से निकाल तो नहीं दिया जाएगा, हमें ठीक से सैलरी मिलेगा या नहीं। ज़्यादातर व्यक्ति ये महसूस कर रहे हैं कि LOCKDOWN के बाद हमारी JOB सिक्योर रहेगी या नहीं। ज़्यादातर एम्प्लॉयज़ इस तरह की समस्या महसूस कर रहे हैं और इससे बहुत सारी मानसिक समस्या भी खड़ी होती है। फ्रेंड्स, इस तरह की हालत छोटे बिजनेसमैन की है, यानी कि जो लोग छोटा सा दुकान चला रहे हैं या छोटी सी फैक्ट्री चला रहे हैं या गैरेज चला रहे हैं या होटल चला रहे हैं, ये सारे लोग आज के समय में बहुत ही प्रभावित है। जब से LOCKDOWN हुआ है तब से ये सारे बिजनेस बंद हैं, बिल्कुल ठप हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, इस वजह से बहुत सारे लोग फाइनेंशियली प्रॉब्लम में आ चुके हैं और इस वजह से कई लोग डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं, फोबिया महसूस कर रहे हैं, एंजाइटी का शिकार हुए हैं। और फ्रेंड्स, हकीकत यह है कि बहुत सारी कंपनियों ने बहुत सारे एम्प्लॉयज़ को अलविदा कर दिया है, यानी कि उसकी छटनी कर दी है। इस तरह की स्थिति में एम्प्लॉयज़ की हालत बहुत ही खराब हो जाती है। फ्रेंड्स, इस LOCKDOWN से हर व्यक्ति प्रभावित हुआ है, हर व्यक्ति परेशानी महसूस कर रहा है, हर व्यक्ति यह महसूस कर रहा है कि उसको फाइनेंशियली लॉस हो रहा है। और फ्रेंड्स, हकीकत ये भी है कि इस लंबे समय के LOCKDOWN से हजारों नहीं लाखों लोगों की JOB खतरे में है। फ्रेंड्स, समस्या ये है कि व्यक्ति को पता नहीं है कि इसकी JOB सिक्योर है या नहीं और ये JOB कितने दिन चलेगी इसका कुछ भी ठिकाना नहीं है। और इस वजह से ज़्यादातर लोग एंजाइटी का शिकार हो रहे हैं। व्यक्ति ये महसूस कर रहा है कि अगर JOB नहीं रहेगी तो क्या होगा, कैसे हमारा जीवन चलेगा। और इस तरह की हालत छोटे बिजनेसमैन की है। हर व्यक्ति ये हिसाब लगा रहा है कि इस LOCKDOWN से हमें कितना नुकसान हुआ है। फ्रेंड्स, चाहे आपके साथ कुछ भी हुआ है, LOCKDOWN की वजह से आपने आपके बिजनेस में चाहे कितना बड़ा लॉस किया है, LOCKDOWN की वजह से चाहे आपकी JOB चली गई है, LOCKDOWN की वजह से आपको सही ढंग से सैलरी नहीं मिल रहा है, आपके साथ चाहे जो भी समस्याएं चल रही हैं, आपको मक्कमता से इस सारी समस्याओं का सामना करना ही करना है। तो फ्रेंड्स, इन सारी समस्याओं से बाहर आने के लिए आपको एक ही काम करना है, आपको आपके दिमाग में जोश और जुनून बरकरार रखना है। जी हाँ, हर समस्या का समाधान मानसिक रूप से स्वस्थ रहने में ही है।
अगर आप मानसिक रूप से कमजोर हो जाते हैं, आप टूट जाते हैं, आपका आत्मविश्वास खत्म हो जाता है, तो आप फिर से कभी खड़े नहीं हो पाएंगे। आपको एक बात समझनी है कि ये LOCKDOCKDOWN पूरी जिंदगी का नहीं है, LOCKDOCKDOWN एक साल का भी नहीं है, कि LOCKDOCKDOWN टेम्पररी है। जी हाँ, जस्ट टेम्पररी। तो फ्रेंड्स, आपको एक बात पर भरोसा रखना है, कुछ दिन समस्याएं रहेगी। फ्रेंड्स, अगर आपकी JOB रही है या नहीं रही है, रही है तो अच्छी बात है। अगर आपकी JOB चली गई है फिर भी आपको निराश नहीं होना है, आपको फिर से JOB के लिए अपने आप को तैयार करना है, दूसरी JOB के लिए अपने आप को इम्प्रूव करना है। फ्रेंड्स, हकीकत यह है कि जो लोग अपने आप पर काम कर रहे हैं, अपने आप को इम्प्रूव कर रहे हैं, इसको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, चाहे JOB रहती है या नहीं रहती है। अगर JOB चली भी गई है तो दूसरी JOB मिलेगी। तो फ्रेंड्स, जो लोग हमें ये बताते हैं कि सर हमारा JOB रहेगा या नहीं रहेगा, इसको लेकर हम बहुत ही चिंतित हैं। फ्रेंड्स, हकीकत यह है कि अगर आपके अंदर दम है, आप काबिल हैं, आप पावरफुल हैं, तो आपकी JOB कहीं भी नहीं जाने वाली है। अगर आपकी JOB चली भी गई है तो आपको दूसरी JOB मिलेगी, आप दूसरी JOB आसानी से हासिल कर लेंगे अगर आप JOB के लिए काबिल हैं। फ्रेंड्स, आपको एक बात समझनी है कि इस समय में केवल ऐसे लोग ही चलेंगे जो व्यक्ति काबिल है, जो व्यक्ति पॉजिटिव है, जो व्यक्ति पावरफुल है, जो व्यक्ति कॉन्फिडेंट है, जो व्यक्ति हमेशा अपने आप को इम्प्रूव करता रहता है, ऐसे लोग ही चलेंगे। लेकिन जो लोग बहुत ही कमज़ोर हैं, मानसिक रूप से टूट चुके हैं, हताश हो चुके हैं, निराश हो चुके हैं, कॉन्फिडेंट बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, ऐसे लोगों के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ऐसे लोगों को कोई भी व्यक्ति JOB पर नहीं रखेगा। तो फ्रेंड्स, आपको एक बात समझनी है कि अगर आपकी JOB में कोई प्रॉब्लम है या आपकी JOB चली गई है या JOB से निकाल देने की आपको संभावनाएं लग रही है, तो आपको एक ही काम करना है कि आपको अपने आप को इम्प्रूव करना है। आपको आपके अंदर इतनी सारी क्वालिटीज भरनी है, अपने आप को इतना बेहतर बना देना है कि आप जैसा कोई व्यक्ति होना नहीं चाहिए। फ्रेंड्स, इसके लिए आपको यही काम करना है कि आपको अपने आप को बेहतर बनाना है, इतना बेहतर बनाना है कि आपकी कंपनी में या आपके ऑर्गेनाइजेशन में आपके जैसा व्यक्ति होना नहीं चाहिए। अगर आप ऐसे बनते हैं तो आपको कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन कभी भी निकालने वाला नहीं है। लेकिन आप अपने इम्प्रूवमेंट पर ध्यान नहीं देते हैं, आप कमज़ोर महसूस करते हैं, आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, आप नेगेटिव हो जाते हैं, तो आपकी JOB के लिए बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूं। हकीकत में कोरोना भी कोई बड़ी समस्या नहीं है, LOCKDOCKDOWN भी कोई बड़ी समस्या नहीं है, मंदी भी कोई बड़ी समस्या नहीं है। ये समस्या केवल ऐसे लोगों के लिए ही है जो लोग इसके लिए तैयार नहीं हैं, जिन लोगों ने अपने आप पर काम नहीं किया है, जिन लोगों ने अपने आप को बेहतर नहीं बनाया है, जिन लोगों ने अपने आप को काबिल नहीं बनाया है, जिन लोगों ने समस्याओं से लड़ने के लिए अपने आप को तैयार नहीं किया है, ऐसे लोगों के लिए ही प्रॉब्लम है।
तो फ्रेंड्स, मैं हमेशा बोलता आया हूं और मैंने इससे पहले कई सारे वीडियो में बताया है कि समस्या आती है, इसके बाद उसका सामना करना आसान नहीं होता है। लेकिन जो व्यक्ति समस्या से पहले ही समस्या के लिए खुद को तैयार रखता है उसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता। यानी कि जो व्यक्ति इस स्थिति के लिए पहले से भी तैयार था उसके लिए कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। लेकिन जो लोग बहुत ही ऐशो आराम में थे, बहुत ही कंफर्ट जोन में चले गए थे, ऐसे लोगों के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ये LOCKDOWN. तो फ्रेंड्स, आपको ये तय करना है कि LOCKDOWN में अपने आप को ख़त्म करना है या LOCKDOWN के बाद अपनी एक नई ज़िंदगी शुरू करनी है। तो फ्रेंड्स, आप अभी तय कर लीजिए कि आप LOCKDOWN से ज़रा भी प्रभावित होने वाले नहीं हैं। LOCKDOWN के बाद आप फिर से पहले की तरह बहुत ही जोश के साथ, जुनून के साथ आप अपने बिजनेस में छलांग लगाएंगे, आप अपने बिजनेस में फिर से आएंगे, आप वापसी करेंगे और पहले से बेहतर बिजनेस करके दिखाएंगे, और ये संभव है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि हर समस्या समस्या नहीं होती है। एक बात कान खोलकर सुन लीजिए, हर समस्या में कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटी होती है। हर समस्या कहीं ना कहीं अवसर ही है, अगर आप देख सकते हैं तो। लेकिन फ्रेंड्स, हकीकत यह है कि ये LOCKDOWN मेरे लिए तो बहुत ही बड़ा अवसर है और ये LOCKDOWN आपके लिए भी बहुत बड़ा अवसर बन सकता है अगर आप ऐसा नजरिया रखते हैं तो। तो फ्रेंड्स, मामला केवल नजरिए का है। जी हाँ, मामला केवल नजरिए का है कि स्थिति को आप किस तरह से देखते हैं। आप इस तरह से भी देख सकते हैं कि जी हाँ, LOCKDOWN में तो सब कुछ खत्म हो गया, LOCKDOWN से तो हम बर्बाद हो गए, LOCKDOWN ने तो हमें पूरी तरह से खत्म कर दिया। अरे फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है। आपको LOCKDOWN की पॉजिटिव साइड भी देखनी है, यानी कि LOCKDOWN से क्या अच्छा हुआ, LOCKDOWN से आपके बिजनेस में क्या अच्छा हो सकता है, LOCKDOWN से आपको JOB के अंदर क्या फायदा हो सकता है। आप बोलेंगे कि LOCKDOWN से कहीं फायदा हो सकता है? जी हाँ, LOCKDOWN में भी बहुत सारा फायदा है। तो फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो ऐसे लोगों के लिए है जो अपनी JOB को लेकर बहुत ही चिंतित हैं, अपनी JOB को लेकर बहुत ही डर और घबराहट महसूस कर रहे हैं। मेरा ये वीडियो ऐसे लोगों के लिए है जो लोग अपने बिजनेस को लेकर बहुत ही चिंतित हैं, अपने बिजनेस को लेकर बहुत ही डर घबराहट महसूस कर रहे हैं कि हमारे बिजनेस का क्या होगा, हमारा बिजनेस पहले की तरह चलेगा या नहीं चलेगा, हमारा बिजनेस स्टेबल होगा कि नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, आपको एक बात बहुत ही गहराई से समझनी है कि ये LOCKDOWN टेम्पररी है। हाँ, इससे बहुत सारी समस्याएं खड़ी हुई हैं। कई लोग तो हमें ये बताते हैं कि सर, इस LOCKDOWN से हम पाँच साल पीछे चले गए। कई लोग हमें ये बताते हैं कि ये तो हमें पंद्रह साल का धक्का दे दिया। अरे फ्रेंड्स, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको अभी लग रहा है कि इसने तो हमें पाँच साल पीछे धकेल दिया, दस साल पीछे धकेल दिया, लेकिन ऐसा नहीं होगा।
जब भी LOCKDOCKDOWN ओपन होगा तो धीरे धीरे हर चीज़ सही होने लगेगी, मार्केट पहले की तरह ही चलने वाला है। लेकिन फ्रेंड्स, इसके लिए वक्त लगेगा। कितना वक्त लगेगा किसी को पता नहीं है, लेकिन एक समय फिर से भी आएगा, ऐसा बहुत ही अच्छा समय फिर से भी आने ही वाला है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि अभी आपके साथ चाहे कितनी भी समस्याएं चल रही हैं, चाहे कितनी भी बड़ी समस्याओं का आप सामना कर रहे हैं, आपकी ज़िंदगी में चाहे कितनी भी बड़ी चुनौती आपको नज़र आ रही है, लेकिन आपको हार माननी नहीं है, आपको घुटने टेकने नहीं है, आपको किसी भी हाल में सरेंडर करना नहीं है। आपको कभी भी ये नहीं सोचना है कि सब कुछ खत्म हो गया है, और हकीकत में कभी ऐसा होता ही नहीं है, कभी भी सब कुछ खत्म नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, आने वाले समय के लिए खुद को तैयार करना है। हर व्यक्ति को ये जिम्मेदारी लेनी होगी, खुद के लिए, अपने आप के लिए ये जिम्मेदारी लेनी है कि आने वाले समय के लिए हम अपने आप को तैयार करें। अभी LOCKDOCKDOWN चल रहा है, अभी आपके पास समय है, मानसिक रूप से अपने आप को इतना मजबूत बनाइए, इतना स्ट्रांग बनाइए, इतना पावरफुल बनाइए, इतना कॉन्फिडेंट बनाइए कि आने वाले समय में चाहे कितनी भी बड़ी समस्या आ रही है, चाहे कितनी भी बड़ी फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ रही है, चाहे कितनी भी बड़ी चुनौतियों का सामना करना है, चाहे हालात कुछ भी हो जाए, आपको अपने आप को बिल्कुल स्टेबल रखना है। इस तरह की समस्या से लड़ने के लिए आप अभी अपने आप को इस तरह से प्रिपेयर कीजिए कि जब भी ये समस्याएं आएगी तो आप डटकर उसका मुकाबला करेंगे। आप कभी भी हिम्मत नहीं हारेंगे। आपको हिम्मत हारने का राइट नहीं है अगर आप बहुत ही बड़ा भविष्य देखते हैं। अगर आपने आपकी लाइफ में बहुत ही बड़े सपने देखे हैं तो आपको हार मानने का अधिकार नहीं है, आपको टूटने का अधिकार नहीं है, आपको खत्म होने का अधिकार नहीं है। आपको किसी भी तरह मैदान पर खड़े रहना है, डटकर मुकाबला करना है। फ्रेंड्स, आपकी ज़िंदगी में चाहे आप कितनी बड़ी समस्याएं महसूस कर रहे हैं, आप आपकी ज़िंदगी में चाहे कितनी भी बड़ी फाइनेंशियल क्राइसिस महसूस कर रहे हैं, आपको हिम्मत नहीं हारनी है, आपको डटकर मुकाबला करना ही करना है। आपको एक बात हमेशा ध्यान में रखनी है कि ये समय भी चला जाएगा, ये समय भी गुजर जाएगा और कुछ दिनों के बाद एक बहुत ही अच्छा समय, एक बहुत ही शानदार समय, एक बहुत ही पॉजिटिव समय आपकी ज़िंदगी में आने ही वाला है। तो फ्रेंड्स, आपको एक बात बहुत ही गौर से समझनी है कि अगर आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है, खुद को कॉन्फिडेंट रखना है, तो आपको भविष्य की ओर अपना फोकस रखना है। जी हाँ, आपका फोकस केवल भविष्य की ओर होना चाहिए। पास्ट में आपके साथ कितना गलत हुआ है, आपने कितना बड़ा लॉस किया है, वर्तमान में अभी आपके साथ कितनी बड़ी समस्याएं चल रही हैं, इसके ऊपर ध्यान नहीं देना है, क्योंकि ये समय भी गुजरने ही वाला है, ये समय भी जाने ही वाला है और इसी तरह से नया समय आने ही वाला है।
तो फ्रेंड्स, आपको इस पर भरोसा रखना है कि नया समय आएगा, वो बहुत ही अच्छा होगा, पॉजिटिव होगा। तो फ्रेंड्स, आपको एक बात हमेशा ध्यान रखनी है कि इक्कीसवीं सदी बहुत ही स्ट्रांग लोगों की है, कॉन्फिडेंट लोगों की है, पॉजिटिव लोगों की है, बहुत ही पावरफुल लोगों की है। यानी कि आपको इक्कीसवीं सदी में कमज़ोर होने का राइट ही नहीं है। जी हाँ, आप इक्कीसवीं सदी में जीना चाहते हैं तो आपको कमज़ोर होने का राइट नहीं है। आपको किसी भी हाल में अपने आप को स्ट्रांग रखना होगा, अपने आप को बहुत ही कॉन्फिडेंट रखना होगा, अपने आप को एनर्जेटिक रखना होगा। तो फ्रेंड्स, आखिर में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप LOCKDOWN की वजह से किसी भी तरह की मानसिक समस्या महसूस कर रहे हैं तो इस नंबर पर कॉल कीजिए या व्हाट्सएप से मैसेज कीजिए। हम आपको आपकी मानसिक समस्या से ठीक होने का सही तरीका बताएंगे। फ्रेंड्स, मैं आपको इतना बताना चाहता हूं कि समस्या चाहे कितनी भी बड़ी है, आपके सामने चुनौती का पहाड़ खड़ा हुआ है, आपको हिम्मत नहीं हारनी है, आपको सीना तान के खड़ा रहना है, आपको हर समस्या का, चुनौतियों का मुकाबला करना है, इसके सामने सीना तान के खड़े रहना है, आपको कभी भी सरेंडर नहीं करना है। मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताने वाला हूं। महत्वपूर्ण बात यह है कि LOCKDOWN के बाद ऐसे लोग ही स्टेबल रहेंगे, ऐसे लोगों का ही बिजनेस अच्छा चलेगा, ऐसे लोगों का जॉब ही सिक्योर रहेगा जो लोग आज बहुत ही पॉजिटिव हैं, जो लोग आज बहुत ही कॉन्फिडेंट महसूस कर रहे हैं, जो लोग आज भी जोशीले हैं और जुनून में हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप ऐसे हैं तो आपको कोई भी चिंता की आवश्यकता नहीं है। चाहे आप बिजनेस कर रहे हैं या चाहे आप जॉब कर रहे हैं, आपको किसी भी चिंता की आवश्यकता नहीं है। आपके साथ बहुत ही अच्छा होने वाला है और आपकी लाइफ में आप सफल होने ही वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आखिर में मैं आपको बस इतना ही बताना चाहता हूं कि LOCKDOWN की वजह से आपकी ज़िंदगी में चाहे कितनी भी बड़ी समस्याएं आई हैं, LOCKDOWN की वजह से आपके भविष्य में चाहे कितनी भी बड़ी समस्याएं आने वाली हैं, आपको कभी भी हिम्मत नहीं हारनी है, आपको किसी भी हाल में सरेंडर नहीं करना है। हर चुनौती का सामना करने के लिए खुद को तैयार करना है, हर समस्या से लड़ने के लिए खुद को काबिल बनाना है और आप ऐसा कर सकते हैं। ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ और अपने हर ग्रुप में इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हर व्यक्ति इस LOCKDOWN में पॉजिटिव रहे, कॉन्फिडेंट रहे। इस वीडियो के बारे में आपके कमेंट हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और हाँ, अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए। Thank you, all the best.